नमस्कार, मैं हूँ गीता ठाकुर। हिमाचल एट सेवन में आप सभी का स्वागत है। ये वक्त है हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों का। दिल्ली में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के चयन को लेकर मची उठापटक और प्रदेश टिकट को लेकर मचे सियासी घमासान के बीच अखिल भारतीय कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी शिमला पहुँच गई हैं। सोनिया गांधी अगले दो दिन हिमाचल में हैं। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने बताया है कि सोनिया गांधी का ये निजी दौरा है। इस दौरान उनका कोई सार्वजनिक या नेताओं से मिलने का कार्यक्रम नहीं है। लेकिन वहीं जानकारी ये भी है कि दो दिन के दौरान सोनिया गांधी जहाँ आराम करेंगी, वहीं प्रदेश के कुछ एक कांग्रेस नेताओं से वन टू वन मुलाकात भी कर सकती हैं। इससे पहले कांग्रेस ने 10 अक्टूबर को यानी आज दिल्ली में सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की बैठक के लिए सोनिया गांधी से वक्त मांगा था, लेकिन सोनिया गांधी के शिमला दौरे के कारण सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की जो मीटिंग है उसे फिलहाल स्थगित कर लिया गया है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा सोमवार यानी आज मंडी पहुँचे हैं। यहाँ वो मंडी संसदीय क्षेत्र के पंच परमेश्वर सम्मेलन में शामिल हुए। उनके साथ राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सौदान सिंह और मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर भी मौजूद रहे। इस मौके पर नड्डा ने कहा कि असली परीक्षा तो अब चुनाव में है और अब पंचायत प्रतिनिधियों को प्रदेश में रिवाज बदलना है। उन्होंने कहा कि जब मैं पंचायती राज मंत्री था तो पंचायतों के लिए नई नीतियाँ लागू की। आज पंचायत प्रतिनिधि लाखों के प्रस्ताव डाल रहे हैं और सीधे पैसे आ रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह के निधन पर शोक भी जताया है। उन्होंने कहा है कि ये पूरे देश के लिए क्षति का विषय है, भगवान उन्हें शांति प्रदान करे। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल के सोलन पहुँचे, पहुँचने पर सोमवार को प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सुरेश कश्यप ने कहा है कि आचार संहिता लगते ही पार्टी यानी भाजपा प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए अपने प्रत्याशियों की सूची जारी करेगी। उन्होंने कहा कि पार्टी ने हर विधानसभा क्षेत्र में सर्वे करवाए हैं। इसी सर्वे और फील्ड में परफॉर्मेंस के आधार पर जिताऊ उम्मीदवार को चुनावी समर में उतारा जाएगा। कश्यप ने कहा कि दूसरी पार्टियों से आए नेता बिना किसी शर्त के भाजपा में शामिल हुए हैं। वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा और भाजपा की नीतियों के कारण साथ आए हैं। यदि पार्टी उन्हें कोई ज़िम्मेदारी देती है तो सभी कार्यकर्ता उनके साथ खड़े रहेंगे। उन्होंने कहा कि भाजपा विधानसभा चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर।
राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड ने हिमाचल में सड़क एवं पुल परियोजनाओं के लिए लगभग 223 करोड़ रुपए के 44 प्रोजेक्ट को मंजूरी दी है। इसमें 200 करोड़ का ऋण नाबार्ड देगा, जबकि लगभग 22 करोड़ स्टेट का शेयर होगा। इस शेल्फ के तहत हिमाचल प्रदेश में 40 सड़कें और 4 पुल बनाए जाएंगे। नाबार्ड ने पीडब्ल्यूडी को एक महीने के अंदर प्रशासनिक अनुमति लेने की सलाह दी है। ये प्रोजेक्ट हिमाचल के 7 जिलों के लिए मंजूर किए गए हैं। कांगड़ा जिला में सबसे ज्यादा 17 सड़कें और एक पुल और मंडी में 10 सड़कें बनाने का नाबार्ड ने जो है स्वीकृति दी है। हैरानी की बात यह है कि इसमें शिमला, ऊना, सिरमौर, किन्नौर और लाहौल स्पीति जिला का एक भी प्रोजेक्ट शामिल नहीं है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल के सोलन स्थित धर्मपुर ब्लॉक में ओल्ड पेंशन स्कीम बहाली की मांग को new pension scheme employees association का क्रमिक अनशन नौवें दिन भी जारी है। कर्मचारी पिछले 9 दिन से ओल्ड डीसी ऑफिस के बाहर क्रमिक अनशन पर बैठे हैं। यहां रोजाना अलग-अलग ब्लॉक के कर्मचारी क्रमिक अनशन कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जिस तरह से साल 2004 से पहले के कर्मचारियों को ओल्ड पेंशन स्कीम के तहत पेंशन दी जा रही है, उसी तर्ज पर अन्य कर्मचारियों को भी पेंशन दी जाए। कर्मचारियों ने दो टुक बात रखते हुए सरकार को कहा है कि कर्मचारी ही सरकार बनाते हैं, ऐसे में कर्मचारियों से भेदभाव ना किया जाए। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी वीडियो लीक मामले में जमानत पर रिहा हुए शिमला के रंकज वर्मा ने पंजाब और शिमला पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाए हैं। उसने कहा है कि अगर इस मामले के मास्टरमाइंड फौजी संजीव को गिरफ्तार नहीं किया जाता तो शायद पूरा इल्जाम उसी के सर डाल दिया जाता। सोमवार यानी आज शिमला में प्रेस कॉन्फ्रेंस में रंकज ने कहा है कि जब फौजी को गिरफ्तार किया गया तो उसने पुलिस के सामने ही मुझे बेगुनाह करार दे दिया था। उसने कहा था कि मैं इस व्यक्ति को नहीं जानता हूं और ना ही इससे मेरा कोई लेना देना है, मैंने सिर्फ इसकी फेसबुक डीपी यानी डिस्प्लेइंग पिक्चर का इस्तेमाल किया था। रंकज ने अपनी जमानत अर्जी में भी खुद को पूरी तरह से बेकसूर बताया था और इसे रॉन्ग आइडेंटिटी, आइडेंटिटी का केस करार दिया था। उसकी डिस्प्लेइंग पिक्चर जो है फेसबुक से उठाकर आरोपी ने इस्तेमाल की थी। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हिमाचल में कुल्लू के बंजार में पुलिस ने एक व्यक्ति को चरस के साथ गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार व्यक्ति से 3 किलो चरस बरामद हुई है। व्यक्ति की पहचान 51 वर्षीय जोगेंद्र सिंह निवासी मंडी के रूप में हुई है। व्यक्ति के खिलाफ थाना बंजार में एनडीपीएस एक्ट की धारा 20 और 25 के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। पुलिस फिलहाल इस केस की जांच में जुट गई है। अभी के लिए बस इतना ही। जल्द लौटेंगे नई जानकारी के साथ।